कि अब लोग देख रहे हैं आपने रात को देखा ही था कि हम लोग काफी लेट आये थे रात में दो बज़ गए थे हमको ट्रेन पकटने में तो मैं काफी टायट हो चुका था और मैं सूगिया था कि अब देख रहे हैं अब लोग जा रहे हैं जा रहे हैं जाएं के वहाप पे सेंट्रली उड़ार सिटी जाएंगे मेरी सिस्टर को छोड़ने फिर उसके बाद हम लोग वैश्णो देभी माता के दर्शन करेंगे उसके बाद में रिटन आते हुए जैसे कि पंजाब में जलंदर गुल्डन टेंपल तूम्ते हुए आएगे और अभी आप देख सकते हैं कि ललिफ्पूर का कोई नजारा बाहर का ट्रेन में से भीखाएंगे अब कर दो कि अब कर दो कर दो कर दो का लिए तो हम लोग का यूटूब चैनल है ना आग आग कर दो अजड़ाएफ भख जशलोगी कर दोसे लुटार इब ऊता हूं आसा हुआ है मुणको नशलोगी नाच्ट अजलोगी नाच्टो अत्ट। कि आपका एक बार फिर आपके अपने यूटूब चैनल में मैं हूँ आपका दोस्त प्रकाश्टिवारी जैसे कि आपने देखा अभी तक हम ट्रैवल करते हुए गुसावल से जम्मू के लिए निकले हैं कल रात में दो बज़े हम निकले थे और अभी दूसरा दिन हुआ है दूसरा दिन के अभी शाम के छे बज़ रहे हैं और अभी भी हम जम्मू नहीं पहुचें इस वक्त हम हैं आगरा के पास अभी शाम के छे बज़ रहे हैं और अभ शाम के कुछ 6 वजे के आसपास हो रहा है और आप देख सकते हो शाम का आगरा का नजारा जैसे कि आप ये ट्रेन भी देख सकते हैं जैसे कि हमें आपको ट्रेन दिखा रहा हूं ये ट्रेन में तुछ इस प्रकार से है दर्वादा बना हुआ और कुछ इस तरीके से ट्रेन का बातरूम है जो कि दिया हुआ है इंडियान रेल्वे के तरफ से ट्रेन में बातरूम में डस्बिन और ये जो शैंक दिया है मुहाद दोने के लिए और इस तरीके से कुछ टॉलेट दिया हुआ है और अभी अंधिरा हो चुका है तो बाहर का कुछ नजारा ऐसा है ये आगरा है आगरा स्टेशन का आउटर एरिया जो की कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल रहा है और अभी कुछी देर में हम आगरा रिल्वे स्टेशन पहुंच जाएंगे रात का नजारा के लिए नहीं आ रहा होगा है कि आप सब देख रहे हैं हम आगरा रेलवे स्टेशन पहुंच चुके हैं और यह कुछ आगरा का नजारा इस प्रकार का है और यह हमारी ट्रेन खड़ी हुई है और यहां वेंडर्स लोग कुछ बेच रहे है और यहां पेठा यहां पेठा बोट थेमास है तो यहां पेठा भी रहा है और अक्रा रेलवे स्टेशन इंडियोन बारत सरकार मिनिस्ट्री का मौसम है तो इसलिए अंधेरा जल्दी हो चुका है नमस्कार दोस्ते जैसे कि आप आप सब देख रहे हैं कि हम लोग नई दिल्ली रिल्वेक स्टेशन पहुंच गें जो कि इंडिया का कैपिटल है और अभी रात के साधे दास बज रहे हैं अभी ताह हम दिल्ली पहुंच तिवारी और स्वागत आपका एक नई समभा के साथ में एक नए वीडियो के साथ में वीडियो हो रहा है जम्मू पूलेटू जम्मू वाला अभी तक हम सिर्फ पठान कोट के आगे पहुंच है पठान कोट होई स्टेशन हैं जहां कुछ महीनों पहले आत्मवादी प्रकार का नजारा है तुर बार अधि हम दसरी तक जम्मू पहुंच जाएंगे और इस वक्त हम अभी पठान कोट से आगे अभी आप देख सकते हैं इस प्राकार का नजारा है तुर बाखर अगर अगर ऐसी पोच अटेंड ने मेकानीक है एसी मेकानिक रेल्वे के कुछ इस प्रकार से खोच है रिडिवे का पोच के वर्व देख सकते हैं यहां के यहां के यह पांच क्लास पोच के एसी वर्व होगा तो गाइस फाइनली आई रिज्ट मैं डेस्टिनेशन यम्बू और हमारा यह आखरी स्टेशन है यम्बू और हम आ चुके हैं जो अभी क्विए आ था नियारा वक टाइम हो रहा है 10 बज रहे है और आप देख सकते हैं कि जोगा के दसवा के श्रा नपो का ऐसा है और हम लोग आ चुके हैं कि गओ अ कि कि यह जम्मू रिल्वे स्टेशन के दो नंबर पर हमारी गाड़ी आई है और यह बाहर जाने का रास्ता है तो से चाड़े के उसी इस प्रकार और सामने एक्सेलेटर भी लगा हुआ है आप एक्सेलेटर से भी आ सकते हैं और इस प्रकार से आप बाहर जा सकते हैं और यह प्लेटफॉर्म नंबर वन का नजारा है कुछ इस प्रकार और वेटिंग रूम जिसको चाहिए प्लेटफॉर्म नंबर वन पर वेटिंग रूम बिल जाएगा बैठने की लिएUU यतरियों को कुछ उस प्रकार में बाहर जाने ससने से चाएं का कि एक डे qain सब्सक्राइशिंव में एक नमब्र प्लेटफॉम से बाहर आने का रास्ता वbn इ satisfactory के यहां आना है तुरेशीं आप revenir और यहां मसीन लगी हुई वैक चेक करानी के लिए मशीन पर चेक करवा सकते हैं और यह जम्मू का रेलवे स्टेशन का बाहर का मेन नजारा है कुछ इस प्रकार से कि जो आप देख रहे हैं यम्मू कि यह फाइनली हम यम्मू आ गए है कि और कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मंदेगा आपकर नुम्बर जहां में आपकर नवाइगा और यहां से आपको कट्राट्रा जाने के लिए अटो डिक्स से मिल जाएगा यह रिजर्वेशन आफिस है ट्रेन की और यह पार्किंग के लिए आप पार्किंग कर सकते हो आपके गाड़ी पार्क कर सकते हो यहां पर और इस तरीके से आपको बाहर जाना है और बाहर आपको आटो टैक्सी बस वगेरा सब मिल जाएगा और ये सामने जम्मू का बस स्टॉब है सरकारी बस स्टेंड गवर्मेंट आप जम्मू का आप यहां से बस भी कर सकते हैं और आपका एकदम कम रिफेयर में कम रेट में आपका टिकिट हो जाएगा और आप जहां जाना है वहां जा सकते हैं ये सरकारी या प्राइवेट बस स्टेंड जहां से आप बस ले सकते हैं कट्रा जाने के लिए यह में च्वरा है जम्मू का कट्रा जाने के लिए रास्ता है यहां से जैसे कि आप देख सकते हैं बिल्कुल और यह होटल है आपको सामने नजर आएगी कुछ इस प्रकार से यह स्टेशन से बाहर आने का नजारा है कुछ इस प्रकार से जम्मू से स्टेशन से बाहर आती आपको यह रोड दो सो मिटर तक पैदल जाना है फिर आगी जाके आप टैक्सी बगेरा कर सकते हैं कि यह सिटी ओफ टेंपल है कि वैश्णो दीवी धाम सामने ही है यहां पर रूख सकते हैं आके प्री आप परस्ट में यह शिव शॉपिंग कॉंप्लेक्स है और संकर भगवान का मंदिर है कुछ इस प्रकार और यह वैश्णो माता भक्ति धाम ट्रस्ट है इसमें आप आके रुख सकते हैं यह आपके सामने रहा वैश्णो धाम यह आपका पुरा भक्ति धाम बहुत ही बड़ा है यह जो आप देख सकते हैं और यह भक्ति धाम के बिल्कुली पीछे सारस्वती धाम है यहां पी भी पेट्रोल वगेर आप यहां से भरा सकते हैं यहां से हाई हिचाइटिंग भी कर सकते हैं और कुछ इस प्रकार से सरस्वती धाम है यह इसी कि आप देख सकते हैं यह सहीनिक आराम घर है आर्मी वालों के लिए बना है पुरा रहने के लिए यह सब कि यह स्टेशन से 200 मिटर आते ही एक सलून है अगर किसी को बाल कटाना है चेविंग करवाना है अपना जो भी करना है आप यहां सकते हैं और यह चौक के पास में एक कुछ फुट कॉर्परेशन आफ इंडिया का ओफिस भी है यह और यहां पर सलून के बाजू में खाजा गर सब्सक्राइब नवाज चीकन सेंटर भी जिसको चीकन वागेरा खाना और नौन वे जो खा सकते हैं और स्टेशन से कुछ 200 मिटर आते ही यह एफ सी आर एंड डिविजिनल कमिशनर ऑफिस भी है जम्मू आप यह भी देख सकते हैं यह चौक है जो कि च्रीक के स्टेशियरा यह शेएं श्मर करका तो कि अहैंन। जम्मू बाज स्टेंड जाने के लिए राइट में हैं सामने जम्मू बाज स्टेंड यह हैं सिता, बैक साइट ज्रस ऑफिस का और उसी के पीछे है जे ऐने के बैंक यहां से आपको आकर सिम कार लेना पड़ेगा यह जे कि यह जम्मू कश्मेर का कर इंकम टेक्स ओफिस है भीलत पोस्ट ऑफिस है मेगा दुद भवन नाम से इंडियन पोस्टे यहां का भारतिए ऴदल्ट के म०्न आयोक का क्यों ब spongy निर्वाचन आयोक विए भवन देख सकते आप निर्वाचन भवन वारत करना है यहां कि आपको SIM काड लेना है यहां पर बाहर के स्टेट का SIM काड बंद हो जाता है आने के पाद आपको यहां का लोकल सिम करना है खरीदना है तो सीowo कि हम भी आए हैं मिशो मार्केट में यहाँ पर स्लीपिंग मैंग भी मिल जाएगा आपको इस प्रकार से खाना शुद्ध शाकारी बोजन यह ब्लाभी मिल जाएगा आपको नॉन वेज दोस्तों यहां पर आपको देंगे आप कड़े और यहां पर स्टेट का नीं चले का इं परकाट नहीं चलेगा और आपको यहां का सिम्प्री पोस्ट लेना पड़ेगा जो आपने प्रिपेट लिया तो वो सिर्फ यम्मू से बाहर निकलते से बंद हो जाएगा